नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका अपने YouTube channel competitive and crack में। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन जो है ये हमारी मोटिवेशन होती है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब it. Well, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप allhabad high court की वैकेंसी जो आई है, जो लगभग आपकी उनतालीस सौ बयालीस पोस्ट है, इसके बारे में आपको जानकारी होगी। अगर नहीं है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको जानकारी होगी और आप जो है फॉर्म भर चुके होंगे, फिर भरने की तैयारी करते हो कर रहे होंगे। वेल, आपको जो भी एग्ज़ाम देना होता है उसके बारे में आपको पूरी जानकारी होनी बहुत ज़रूरी होती है। तो इस वीडियो में हम जो allhabad high court की दो हज़ार उन्नीस की वैकेंसी आई थी उसकी cut off कितनी गई थी उसके बारे में चर्चा करेंगे। और अगर आपने अभी तक क्वेश्चन पेपर नहीं दिखा है उसका तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं उस पर वीडियो वीडियो दूंगा आंसर के साथ, ठीक है। तो चलिए वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। वेल, cut off जानने के लिए हमें सबसे पहले जाननी चाहिए कि सीट कितनी है, इस बार सीट कितनी है और पिछली बार सीट कितनी आई थी, क्योंकि सीट का जो बहुत बहुत बड़ा रोल होता है cut off का निर्धारण में। तो इस बार की जो सीट है इसके बारे में चर्चा करते हैं हम। तो ग्रुप सी की जो पोस्ट है ये आपकी ये तीनों है, और इन तीनों की जो वैकेंसीज हैं वो है ग्यारह सौ छियासी, एक हज़ार इक्कीस और छब्बीस। तीनों को आप ऐड करेंगे तो लगभग हो जाती है आपकी टू टू थ्री थ्री, लगभग बाईस सौ तैंतीस पोस्ट हैं जो जो है ये आपकी ग्रुप सी की हैं। और ग्रुप डी की जो पोस्ट है यहाँ पर लिखा हुआ है सोलह सौ निन्यानवे में है, ठीक है। तो पिछली बार कितनी थी इसके बाद देख लेते हैं हम। तो पिछली बार जो है ग्रुप सी की जो पोस्ट है ये आपकी जो तीन है ये ग्रुप सी की पोस्ट है, और ये लगभग लगभग आपका चार सौ बारह, चौदह सौ चौरासी और चालीस बढ़ता है, तो लगभग लगभग आपका ये उन्नीस सौ छत्तीस पोस्ट है, ठीक है। और ग्रुप डी की जो पोस्ट थी वो है पंद्रह सौ उनसठ, ठीक है। पिछली बार इस बार देखते हैं आप सोलह सौ निन्यानवे है और ये भी आपका लगभग बाईस सौ तैंतीस है। आप देख सकते हैं कि इस बार जो सीटें हैं पिछली बार की अपेक्षा अधिक हैं, तो cut off जो है थोड़ी सी उससे कम या फिर उतने के बराबर ही रह सकती है। तो हम देखते हैं कि पिछली बार cut off की कितनी गई थी ग्रुप सी की, ठीक है। तो ग्रुप सी का जो पेपर था आपका सौ मार्क्स के थे, ठीक है। उसके बाद इसमें टाइपिंग होता है हिंदी और इंग्लिश, जो कि पच्चीस पच्चीस मार्क्स के होते हैं। तो पूरा मिला के आपको पेपर जो होता है वो डेढ़ सौ नंबर का हो जाता है। और फाइनल cut off जो गई थी इसकी आप यहाँ देख सकते हैं, मैं जूम जूम कर देता हूँ कि आपको दिखाई दे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो अनरिजर्व कैटेगरी है उसकी जो cut off गई थी वो एक सौ छब्बीस गई थी, ठीक है, one two six point eight three three, ठीक है। तो डेढ़ सौ में से जो आपकी cut off गई है वो एक सौ छब्बीस गई है। तो आप देख सकते हैं जो cut off है बहुत ही हाई गई है, ठीक है। और अगर आप इसका परसेंटेज निकालेंगे तो लगभग आपका ये पचासी परसेंट के आसपास बैठेगा, ठीक है। पचासी नहीं, पचासी के आसपास लगभग आपका ये तिरासी परसेंट के आसपास बैठेगा। तो ये आपकी परसेंटेज भी देख सकते हैं कि cut off जो है बहुत ही हाई गई है। और इसका कारण भी है इसका कि पेपर जो है, पेपर का जो लेवल होता है वो बहुत ही ईजी होता है। अगर आप पेपर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं ग्रुप सी की जो जो भी पेपर पिछले साल का हुआ था मैं उसको पोस्ट कर दूंगा, ठीक है। और आप देख सकते हैं बैकवर्ड क्लास का जो है एक सौ उन्नीस गई है। तो देख सकते हैं आप जनरल और ओबीसी में फ़र्क बहुत अच्छा खासा है, लगभग आपके सात मार्क्स से फ़र्क है, तो आप इसको देख सकते हैं। और शेड्यूल कास्ट का एक सौ चौदह गया है और शेड्यूल ट्राइब का देख सकते हैं आप नाइन्टी टू गया है। तो शेड्यूल ट्राइब का जो यहाँ पर चांसेस है होने का वो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि Cut Off देख सकते हैं आपके नाइन्टी टू गई है, जहाँ जनरल की आपकी छब्बीस गई है। तो अदर का आप देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं, और मैं ये पोस्ट अपना कर दूंगा टेलीग्राम पे, आप टेलीग्राम लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ वहाँ से जुड़ सकते हैं, आप इसको देख सकते हैं। वुमेंस का मैं बता दे रहा हूँ कि वुमेंस का जो जनरल में जो गया था एक सौ इक्कीस गया था और ओबीसी में जो गया था एक सौ पच्चीस गया था, ठीक है। और चर्चा करते हैं ग्रुप डी की Cut Off कितनी गई हुई थी। उससे पहले हम रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, ये चैनल आपका ही चैनल है, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो नेक्स्ट जो है आपका ग्रुप डी का, इसका आप देख सकते हैं, इसमें ये जो एग्जाम हुआ था वो हुआ था आपका दो सौ मार्क्स के, ठीक है। ये दो सौ मार्क्स जो एग्जाम हुआ था उसमें आप देख सकते हैं कि अनरिजर्व जनरल की जो Cut Off गई थी वन नाइन्टी थ्री गई थी, one ninety three out of two hundred. आप देख सकते हैं कितनी बड़ी Cut Off गई हुई है यहाँ पे, ठीक है। इसका जो पूरा कारण है क्वेश्चन पेपर का लेवल, क्वेश्चन पेपर इसका बहुत ही ईजी आया था ग्रुप डी का। आप क्वेश्चन पेपर को जरूर देखिएगा, क्वेश्चन पेपर, अ, इतना ईजी है कि आप खुद कहेंगे कि हाँ आप इसमें सक्सेस हो सकते हैं। तो फॉर्म को जरूर भरिएगा, आप बहुत ही अच्छा कर लेंगे इस पेपर में। पेपर अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं फिर से कहूँगा कमेंट कीजिएगा, मैं क्वेश्चन पेपर अपलोड कर दूंगा, ठीक है। बैकवर्ड क्लास का यहाँ पे वन नाइन्टी वन गया था, बहुत बहुत ही तगड़ा कंपटीशन था यहाँ पे। और यहाँ पे जो मेन दिक्कत थी वो थी गलती से गलती ना करने की, क्योंकि अगर आप गलती से गलती करते हैं तो आपके मार्क्स कम हो जाएंगे और पेपर, पेपर बहुत ही ईजी था। तो जिन बच्चों ने पूरी एक्यूरेसी के साथ पूरे क्वेश्चन को किया उन्होंने बहुत ही अच्छा किया इस एग्जाम में। और जो शेड्यूल ट्राइब कास्ट गया था वो वन एटी नाइन और शेड्यूल ट्राइब का वहाँ पे वन एटी सिक्स और वुमेंस का जो है जनरल में वन एटी टू है और अदर बैकवर्ड क्लास में वन एटी एट है। तो आप देख सकते हैं कि ग्रुप डी में जो है जो Cut Off है बहुत ही तगड़ी गई है, वन नाइन्टी थ्री गई है, ठीक है। तो ये Cut Off हाई जाने का जो मेन कारण है वही है कि पेपर का लेवल ईजी होना, ठीक है। अब हम देखते हैं कि जो ड्राइवर की पोस्ट आती है उसकी अलग से Cut Off बनती है, उसके बारे में वो कितनी गई थी। तो ये आपका सौ नंबर का पेपर था और इसमें जो जनरल की Cut Off है, ठीक है, वह एट्टी एट है और जो ओबीसी की Cut Off है वो नाइन्टी वन है। आप यहाँ सोच सकते हैं कि जनरल की Cut Off एट्टी एट को है और ओबीसी की Cut Off नाइन्टी वन कैसे है। तो मैं बता दूं, ये जो है आपकी फर्स्ट स्टेज, स्टेज की Cut Off है और फर्स्ट स्टेज की Cut Off बनी थी वो ऐसे ही बनी थी, जनरल में केवल जनरल के बच्चों को लिया गया था, ओबीसी में केवल ओबीसी की। लेकिन जो फर्दर Cut Off बनी हुई थी उसमें ऐसा नहीं था, उसमें जनरल की Cut Off हाई थी, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी Cut Off एट्टी एट गई है जनरल की और ओबीसी की नाइन्टी वन गई है, शेड्यूल कास्ट की एट्टी एट गई है और बाकी सबकी वैकेंसीज नहीं थी क्योंकि सीटें बहुत कम थी ड्राइवर की। अब मैं दिखा दूँ कितनी थी ड्राइवर की सीट, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि जो ड्राइवर की सीट थी आपकी वो केवल फोर्टी थी। तो अद-, अदर जो आपके होते हैं रिजर्वेशंस वो काम नहीं कर रहा था यहाँ पे, तो उन सबकी सीटें नहीं थी, ठीक है। तो चलिए इसी खत्म वीडियो को समाप्त करते हैं और फिर से आपको रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको क्वेश्चन पेपर चाहिए, ठीक है, तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए और उसका सोल्यूशन का भी मैं वीडियो बना दूंगा अगर आप कहेंगे तो। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।